मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जल्द ही संविदा कर्मचारियों को सौगात दे सकते हैं। दरअसल उन्होंने आंकड़ों के मुताबिक प्रदेश में करीब एक लाख अस्सी हजार संविदा कर्मचारियों का डाटा तैयार करने को कहा है। जीएडी ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के निर्देश के बाद सभी विभागों के एसीएस, प्रमुख सचिव और सचिव से चार अलग-अलग बिंदुओं पर जानकारी मांगी है। सभी विभाग के अलावा निगम और मंडल को भी जानकारी देनी होगी। सामान्य प्रशासन विभाग के सचिव रीता शांडिल्य के आदेश से जारी पत्र में कर्मचारियों के पदों को लेकर जानकारी मांगी गई है। विभिन्न विभागों, निगम मंडलों में अनुकंपा नियुक्ति से संबंधित लंबित प्रकरणों और आश्रित व्यक्तियों को अनुकंपा नियुक्ति में हो रहे विलंब संबंधी विवरण की भी जानकारी मांगी गई है। इन चार मामलों में आखिर के दो मामले शिक्षा कर्मियों से भी जुड़े हुए हैं। अनुकंपा नियुक्ति का अगर सबसे ज़्यादा विवाद है तो वो है शिक्षा कर्मियों का, क्योंकि वे प्रदेश में करीब साढ़े तीन हजार से ज़्यादा शिक्षा कर्मियों के अनुकंपा नियुक्ति के प्रकरण लंबित हैं। इस प्रक्रिया में पेचीदगियां इसलिए है क्योंकि आवेदन के साथ ही तीन साल के भीतर बीएड, डीएड के साथ टीईटी पास करना भी ज़रूरी होता है। लिहाजा इस असंभव में इम्तिहान को पास नहीं कर पाने की वजह से शिक्षाकर्मियों का मामला भी अटका पड़ा हुआ है। सीएम के निर्णय से कर्मचारियों में भी खुशी का लहर है, तो यही लग रहा है कि कर्मचारियों और शिक्षाकर्मियों के मुद्दे पर जल्द ही राज्य सरकार कुछ अहम फैसले ले सकती है। वहीं अनुकंपा की नियुक्ति का विवाद भी बहुत जल्द खत्म हो सकता है। Bureau report, Desh TV.
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.